नेता जी सुभाश रंद्रबोस भारत के सबसे बड़े लीडर और उनका अच्छानक से कायब हो जाना भारत की सबसे बड़ी मिस्टर। कई सालों से हमें ये बताया गया है कि नेता जी का अंध भारत के बाहर एक प्लेन क्राश में हुआ है। लेकिन क्या ये बात पूरी तरह से सच है? एविडिन्स क्या खहता है। 23 जैनरी सुभाश बाबू की 125 भी बिर्ट आनुवसरी है। क्या हम एटलीस उन्हें एक गिफ्ट दे सकता है? सच का गिफ्ट। इस वीडियो में हमारे कुछ सवाल हैं। अगर नेता जी का देहाँ 1945 में एक प्लेन क्राश में हुआ था, तो 1967 तक उनके घर पर और उनकी फैमिली पर गवर्मेंट ने नजर क्यों रखे? सुभाश बाबू की रिमेंज की आज तक DNA टेस्टिंग क्यों नहीं हुई? पूरे भारत से सच क्यों चुपाया जा रहे हैं। अगर आपको भी लगता है कि इन सवालों की चवाब हम सब के लिए सरूर है, तो इस वीडियो को और लोगों तक पहुचाने में हमारी हेल्प भी है। बात है 1945 की जब पूरी दुनिया को एक शौकिंग न्यूज मिली। Mr. Subash Tandra Bose, dead. Reason बताया गया plane crash. लेकिन सप्राइजिंग बात ये है कि कई देशों की मेडिया ने जिस हॉस्पिटल में सुबाश पाबू ने अपना दम तोड़ा, उस हॉस्पिटल में जाकर on-ground report करने की कोशिश की। उन मेंसे किसी को भी ना की permission मिली, ना की एक single photo. और सबसे suspicious बात तो ये है कि इतने बड़े global icon जो Japan, Germany, Russia के leaders के साथ भारत की आजादी के बारे में strategy डिसकस कर देते, उनका death certificate है ही नहीं। Death certificate तो इचिरो उकुरा नाम के एक Japanese soldier का, तो सुबाश बबू का क्या हो। Inquiry शुरू हुई तन 1999 में आजादी के सिर्फ दो साल बाद, पंडित जवालाल नहरू जी ने खुद historian प्रतुल चंदर गुपता जी को अपॉइंट किया था। गुपता जी का यही goal था कि Indian National Army पर research करे और उनका भारत की आजादी में क्या contribution था, इस पर किताब लिखें। यह सारा research कुछ महिने नहीं, तीन साल तक चला और 490 पेज की manuscript ready थी, जिन में INA के military operations के बारे में पूरा ज्यान था। लोगों को लगा कि अब NETA जी और आजाद हिन फोज का असली contribution लोगों तक महुचेगा, लेकिन यह manuscript publish ही नहीं हुई। क्यों? ऐसे क्या secrets है उस किताब में? हमें इसके जवाब नहीं मिलते हैं, मिलती है तो बस कुछ theories। कई लोग मानता है कि सुभास बाबू कई सालों के लिए रश्या में थे, जिन्दा थे। और 1985 तक अलग-अलग government officials को उनके बारे में जानकारी थी। नहरू जी की sister विजय लक्ष्मी पंडित, Soviet Union की ambassador थी। उनकी रश्या के एक visit के बाद एक कहानी ऐसी है, जहां locals कहते है कि एक public meeting में उन्होंने ऐसे का था। राश्या में मैं एक ऐसे व्यक्ति से मिली, जिनका नाम सुनने पर पूरा देश 15th August 1947 के आजादी की announcement के बाद जितना खुश हुआ था, उससे भी ज्यादा खुश हो जाएगा। लेकिन ये speech complete करने से पहले इन नहरू जी ने उन्हें रोक ली, सथ से हम सब को इतना दूर क्यों रखा जा रहे हैं। 1955, शानवाज कमिशन, 1970, खोसला कमिशन, भारत में दो बार नेता जी के disappearance की mystery के बारे में investigation हुई और दो नो बार उन्हेंने conclude किया कि नेता जी की death टाइवान में plane crash से हुई। और फिर 1999 में और एक investigation शुरू हुआ, मुखर जी कमिशन, जहां ये कहा गया कि सुबाज बाबु की death एक plane crash में होना possible ही नहीं। नेता जी सुबाज चंद्रबोस की family आज भी उनके remains की DNA testing मांग रही है, जिससे ये prove हो सकता है कि आखिर उस plane में बोस थे भी आने ही। कुछ लोग मानते हैं कि नेता जी और कहीं नहीं, भारत ही लोट आये थे, लेकिन सच किसी को बता नहीं। 2016 में सरकार ने ऐसे कई files public कर दी, जिनमें नेता जी के बारे में secret information है, लेकिन ये documents भी incomplete हैं। इतने important documents destroy हो गए या कर दिये गए। लेकिन नेता जी इतने important क्यों, नेता जी के इतने दुश्मन क्यों, सिर्फ 20,000 British 30 करोड भारतियों लोगों पर राज कैसे कर सकते हैं। ये impossible लगता है क्योंकि ये impossible है। ये possible तभी हुआ जब Britishers ने एक trick का इस्तेमाल किया। उन्होंने इन ही 30 करोड भारतियों को अपनी सेना में शामिल कर लिये। हमारे वीर उनकी दाकत बन गए थे। और सच तो ये है कि British 1857 की लड़ाई से ही इन वीरों से डरते थे। कॉलकता के एक British Governor General ने खुद कहा था कि अगर हर एक भारतवासी मुठी बर मिटी अंग्रेज ओपर एक साथ डाल दे तो पूरा Empire दफन हो जाएगा। और नेता जी ने ब्रिटिश होंके इसी डर को पहचाना था। नेता जी के इस mysterious disappearance के बाद भी नेता जी as a legend भारत की armed forces में जिन्दा था। और 1946 के Royal Navy Mutiny इस बात का सबूत। Just think about it, अगर नेता जी जिन्दा होते भारत में होते तो वो भारत के Prime Minister हो सकते थे। और इस fact की वज़े से उन्होंने देश के बाहर ही नहीं, देश के अंदर भी कई enemies बनाये होए थे। वो तो भारत को लीड करने के लिए इस level तक तयार थे कि हमारी economic policies कैसी होनी चाहिए, industrialization कितना और कहां कहां होना चाहिए, हमारे देश का vision क्या होना चाहिए, ये भी वो जानते थे। अगर नेता जी जिन्दा होते तो आज भारत कई साल आगे होते। दुख की बात ये है कि नेता जी के साथ-साथ आजाद हिंद फौज का हमारे भारत के लिए contribution आज 70 साल बाद या तो हमारे history books में से missing है या तो बस एक line बंकर रह गया है। नेता जी की 125 वी birth anniversary पर हम उनको एक promise जरूर कर सकते हैं कि हम उनका और उनके जवानों का बलिदान कभी नहीं भूलेंगे। अगर आपको इस वीडियो से value मिली तो please इसे share कीजे ताकि एक alternate history जो usually हमसे छुपाई जाती है वो लोगों तक पहुँचे। नेता जी की life और उनके death के बारे में ये सारे सवाल लोगों तक पहुँचे। क्योंकि हम ये मान सकता है कि हमें आजादी बिना हिमसा की मिली। लेकिन जब हम ये कहते हैं तब हम जाने अंचाने में उन 25 लाग भारत के soldiers को भूल जाते हैं जो world war 2 में बिर्टिशों की तरफ से लड़े थे। सिर्फ इसी hope में कि उनकी मदद करने के बाद बिर्टिश अपना भारत छोड़ने का promise निभाएंगा। लगने लगता है कि वो बस एक casualty थे उनके बलिदान से किसी को भी क्या फरक पड़ता है। लेकिन सच तो यह है कि सुभाश बाबुजे से सेना नहीं ही थे जिनसे पूरा ब्रिटिश एंपायर डरता थे। और आज उनकी memories उनके values के रूप में उन्हें जिन्दा रखने से मुझे फरक पड़ता है।